हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदित्य। फ्रेंड्स, ये टेंस का पार्ट फाइव वीडियो है। अगर आपने पार्ट वन से पार्ट फोर तक वीडियो को नहीं देखता है, देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से जाकर वीडियो को देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में। इसके अंतर्गत हम लोग तीन हेडिंग पढ़ेंगे। पहला, present perfect continuous tense in detail, और दूसरा, identification of present perfect continuous tense, और तीसरा, how many type you can make sentence in present perfect continuous tense. तो चलिए शुरू करते हैं। ये पढ़ते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में। आइए इसकी डेफिनेशन जान लेते हैं। यह टेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस तथा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का मिश्रण होता है। इस प्रकार प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कार्य का कुछ भाग पूरा हो चुका रहता है और कुछ जारी रहता है। तो आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। तो यह है एग्जाम्पल, वह सुबह दस बजे से पढ़ रहा है। सेंटेंस को पढ़ने से हमें पता चलता है कि वह सुबह दस बजे से पढ़ रहा है, लेकिन वह सुबह दस बजे से कुछ समय तो पढ़ चुका है और अभी उसका पढ़ना जारी है। तो यानी कार्य का कुछ भाग तो वो समाप्त कर चुका है और कुछ काम अभी भी जारी है, इसलिए हम इसे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के बाद कहेंगे। आइए अब देखते हैं आगे। तो देखते हैं इसकी पहचान। हिंदी अगर हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं आदि शब्द आते हैं तो हम इसे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के बाद कहेंगे। आइए देखते हैं आगे। जो कार्य जारी होने का उल्लेख किया जाता है यह समय दो प्रकार का होता है। पहला निश्चित समय और दूसरा अनिश्चित समय। तो आइए देखते हैं निश्चित समय को। घड़ी का समय, दिन, माह, वर्ष, इन समय को दिखाने के लिए हम सिंस का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं एग्जाम्पल। दस बजे से सिंस टेन ओ क्लॉक, जनवरी से सिंस जनवरी, टू थाउजेंड, टू थाउजेंड फिफ्टीन से सिंस टू थाउजेंड फिफ्टीन। तो ये हमारा निश्चित समय है। इसका, इसको दर्शाने के लिए हमेशा सिंस का प्रयोग करेंगे। आइए देखते हैं अनिश्चित समय। इन समय को दिखाने के लिए हम फॉर का प्रयोग करते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। दो दिनों से फॉर टू डेज, दो महीनों से फॉर टू मंथ, दो सालों से फॉर टू ईयर, दो घंटों से फॉर टू आवर्स, चार हफ्तों से फॉर फोर वीक्स।
तो आप देख सकते हैं यहाँ जितना भी समय दिया गया सब अनिश्चित समय है, इसका कोई निश्चित समय नहीं है कि यह कब हो रहा है। दो दिन से यानी दो दिन में कब हो रहा है, मंडे को ट्यूसडे को कब हो रहा है, ये सब हमारा अनिश्चित समय है। इसको दिखाने के लिए हम केवल फॉर का प्रयोग करेंगे। अब आइए देखते हैं हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में छह प्रकार के सेंटेंस को कैसे बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला पहला हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस का रूल है subject plus has a plus been plus verb का first form plus I N G plus object plus since for plus time. आइए रूल को समझते हैं। सब्जेक्ट प्लस हैज़ ए, अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर रहेगा तो हैज़ रहेगा, अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल रहेगा तो हमारा हैव रहेगा। बस बीन, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object plus since for. अगर हमारा समय निश्चित है तो सिंस लगेगा, अनिश्चित समय है तो फॉर लगेगा। आइए देखते हैं एग्जाम्पल। वह दो बजे से किताब पढ़ रहा है। He has been reading book since two o'clock. तुम्हारा सब्जेक्ट है वह यानी ही, हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है इसलिए हमारा हैज़ लगेगा। और हैव के बाद हमारा बीन, बीन के बाद हमारा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में I N G read reading, और हमारा ऑब्जेक्ट है बुक। और चूँकि हमारा समय निश्चित है टेन ओ क्लॉक यानी वो दो बजे निश्चित समय से पढ़ रहा है, इसलिए इसको दर्शाने के लिए हम सिंस का प्रयोग करेंगे। तो आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। वह दो घंटों से खेल रहा है। He has been playing for two hours. तो आप देख सकते हैं हमारा दो घंटों से खेल रहा है, हमारा अनिश्चित समय है। इसको दर्शाने के लिए हम फॉर का प्रयोग करेंगे। आइए देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। रूल है subject plus has a plus not plus been plus verb first form में I N G plus object plus for since plus time. इसके रूल को याद करने के लिए सिंपली आप जो हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस का जो हेल्पिंग वर्ब है ये ठीक बाद यहाँ पर नॉट लगा दें, तो हो जाए हमारा निगेटिव सेंटेंस का रूल। आज देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। वह दो बजे से किताब नहीं पढ़ रहा है। He has not been reading book since two o'clock. Ram दो हफ्तों से नहीं खेल रहा है। Ram has not been playing for two weeks. ऐसी आप और भी आसानी से घर पे सेंटेंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको सेंटेंस को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है तो इसके लिए एक बुक आती है friend, Oxford Junior English Translation. और आपके पास ये बुक है तो आप उससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए। अगर नहीं है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर उसको परचेस कर सकते हैं। आइए देखते हैं हम आगे।
हमारा अगला है सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस का रूल है सब्जेक्ट प्लस हैज़ have. हमारा रूल है question has have plus subject plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object plus since for plus time. तो इसके सेंटेंस को याद करने के लिए आप, इसके रूल को याद करने के लिए आप सिंपली है हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस हमारा हेल्पिंग वर्ब है उसको सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस में आप सब्जेक्ट्स के पहले लिख दीजिए। ये हो जाएगा हमारा सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस का रूल। आज देखते हैं एग्जाम्पल। क्या तुम दो हफ्तों से खेल रहे हो? Have you been playing for two weeks. ऐसी आप और भी सेंटेंस को घर पे प्रैक्टिस करते रहिए। अब आइए देखते हैं अगला सिंगल इंटरोगेटिव निगेटिव सेंटेंस का रूल है has have plus subject plus not plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object plus since for plus time. यहाँ पर हमारा क्वेश्चन मार्क भी लगेगा और इसमें भी हमारा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगेगा। तो आइए देखते हैं एग्जाम्पल। क्या तुम सोमवार से स्कूल नहीं जा रहे हो? Have you not been going to school since Monday. अब देखिए हमारा सब हमारे क्वेश्चन वर्ड में हैज हेल्पिंग वर्ब पहले आता है, यहाँ पर हैव लगेगा और subject you plus not plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object to school plus हमारा टाइम दिखाएंगे यहाँ पर सिंस मंडे। आज देखते हैं डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस को। का रूल होता है question word plus has have plus subject plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object plus since for plus time. इसके रूल को याद करने के लिए आप सिंपली जो हमारा सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस का रूल होता है ठीक पर यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड लगा दीजिए, लो जाएगा हमारा डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस का रूल। आइए देखते हैं एग्जाम्पल। तुम्हें तुम सुबह से कौन तुम्हें सुबह से कौन पढ़ा रहा है? Who has been teaching you since morning. क्योंकि हमारा सुबह निश्चित समय है इसलिए हमारा सिंस का समय को दिखाने के लिए सिंस का प्रयोग करेंगे। ऐसे ही आप और भी सेंटेंस घर पर प्रैक्टिस करते रहिए। आइए देखते हैं डबल इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का जो रूल होता है question word plus question word plus has have plus subject plus not plus been plus verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G plus object plus since for plus since for plus since time plus question mark. आइए इसके रूल को याद करने के लिए आप केवल दोबारा डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस से उसके सब्जेक्ट के ठीक बाद यहाँ नॉट लगा दें, सब्जेक्ट के ठीक बाद नॉट लगा दें, तो डबल इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का रूल। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। तुम दस बजे से क्यों नहीं पढ़ रहे हो? Why have you not been reading since ten o'clock. क्योंकि हमारा समय निश्चित है इसलिए हम समय को दिखाने के लिए सिंस का प्रयोग करेंगे। तो अब अगर, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको टेंस की ए टू जेड वीडियो मिलेगी। Thank you friends.